शुपुर जिले के पिपर समा बंडी में अनाच खरीदी को लेकर एक किसान और वेपारी के बीच विवाद हो गया इस विवाद में किसान पकसर के चाल लोगों ने मिलकर वेपारी परतिनेदी के पुत्रों के साथ मारपिट कर दी साथ कि उसके सिर्पर तलवार से भी हमला वोल दिया जिससे विवाद्पारी गंबी रुप से घायल हो गया इसकी शिकायत विवाद्पारीों ने एक जुठ होकर देहाथ थाने में पहुच कर दर्ज कराई है देहाथाना पुलिस ने घायल को मेडिकल के लिए भेज मामले की जाज शुरू कर दी है देहाथाना शिकायत दर्ज कराने पहुचे व्यापारियों ने बताया कि प्रतिनिदी सुनिल गर्ग मामू के बेठे सक्षम गर्ग आज मंडी में अनाज की खरीदी कर रहे थे मंडी में आज सोयाबिन की खरीदी की दर 4700 से लेकर 4800 रुपे के बिच चल रही थी इसी दोरान किसान हलके रावत उनके साथ टरपाल कल्ला अभिशेक नाम की लोग पहुचे और पचपन सो रुपे की दर से सोयाबिन खरीदने की जीत करने लगे जब सक्षम ने उन्हें इस दर पर सोयाबिन खरीदने से इंकार कर दिया तो चारों लोगों ने मिलकर सक्षम के साथ मारपिट कर दी और उसके सीर में तलवार मार दी जिससे वह गंभी रुप से घायल हो गया इस मामले में देहा थाना प्रभारी विकास्यादों का कहना है कि घायर को मेडिकल के लिए भेजा गया है मारपिट करने वाले लोगों के नाम की पुष्टी होने के बाद मामला दर्ज कर कारी वही की जाएगी शूपूरी से इसूप खन की रिपोर्ट कि चार जाने थे किस ठीज से बार की आया प्रूबार तल्वार अच्छा पीचे से तल्वार माईए रख पंदरा टांक यहां कोई बेबाद बगरत आगे आपका उनसे कोई बेबाद नहीं था किसानों के मुवाद हुआ था इसमें नक्का मुपी हुई है किसी के पत्थर की चोट लगी है इसको रभाईयल किया है तर एक मामला है लगेगा के मेरी चेन बगएर चला दी यह मूटी बगएरा नई असा कोई गटना ने हुई है तर इसमें ने कर आया है जी मेडिकल में जैसी की चोटे आईगे उसके आगी कर वाई पी हुई है है आप देख रहे हैं हमारा चैनल आज जर्भी 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें हुआ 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 है